Hi friends, welcome back to my channel shivigardening. कैसे हैं आप सब? आज मैं बात करूंगी कुछ ऐसे परमानेंट इंडोर प्लांट्स की जिनको आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। ये बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है, इनको लगाना भी बहुत ही आसान है। कटिंग से आप इनको प्रोपोगेट कर सकते हैं। इनकी अगर आपको छोटी सी कटिंग में मिल जाती है तो बहुत ही आसानी से प्लांट है जो चलना शुरू हो जाएंगे। चाहे आप इनको पानी में ग्रो करें, मिट्टी में ग्रो करें, रेत में ग्रो करें, या फिर पहले पानी में ग्रो करके फिर इनको जो है मिट्टी में आप लगा सकते हैं। तो इस तरीके से भी आप इनको ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाले प्लांट हैं। इनको आप अगर इंडोर में लगाते हैं तो एज अ डेकोरेटिव प्लांट के रूप में भी आप इन्हें लगा सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छे एयर purifier प्लांट भी है, तो इनको आप ज़रूर ग्रो करें। बिगनर्स के लिए भी ये बेस्ट प्लांट है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के अपडेट आज मिलते रहे। तो चलिए गाइस, बिना देरी के शुरू करते हैं। वीडियो का जो सबसे फर्स्ट प्लांट है ये है money plant. Money plant को कौन नहीं जानता। इसे वास्तु के अनुसार भी बहुत ही अच्छा एक शुभ पौधा इसे माना जाता है। सभी इसे घर में लगाना पसंद करते हैं। इस प्लांट को आप बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। एक छोटी छोटी जो है लीफ से भी इसको प्रोपोगेट किया जा सकता है, इसको स्टेम से, क्योंकि इसमें ऑलरेडी एरियल रूट्स होती है तो इसको लगाना बहुत ही आसान है। आप इसको पानी में ग्रो कर सकते हैं, मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं, या फिर पहले पानी में ग्रो करके फिर इसको मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं जब इसकी रूट्स आ जाती है। तो इसका प्रोपोगेशन रेट बहुत ही हाई है। अगर आप इसको आज ही लगाते हैं तो इसकी पाँच दिनों बाद आप रूट्स बहुत ही आसानी से देख सकते हैं अगर आप इसको पानी में ग्रो करते हैं। मिट्टी में थोड़ा ये लेट प्रोपोगेट होता है, तो इसको आप पानी में अगर जल्दी ग्रो करना चाहते हैं तो आप इसको पानी में ग्रो कर लें। इसकी छोटी छोटी कटिंग लेकर बहुत ही आसानी से प्लांट आपको मिल जाएगा और छोटी छोटी कटिंग से आप इसको ग्रो कर सकते हैं। तो ये तो सबसे फर्स्ट प्लांट money plant, तो इसको आप ज़रूर ग्रो कर ले। वास्तु के अनुसार भी ये बहुत ही अच्छा प्लांट है और हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं इसके। बहुत ही अच्छा एक एयर purifier प्लांट भी है, तो इसको आप ज़रूर ग्रो करें। वीडियो का जो सेकंड प्लांट है ये है Dracena प्लांट, ड्रेसिना मार्जिनेटा या टी प्लांट के नाम से भी इसे जाना जाता है। इस प्लांट को भी आप कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है। इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। पिंक कलर वाली इसकी लीव्स होती है, पर्पल कलर की लीव्स होती है, ग्रीन लीफ इसकी होती है। तो बहुत ही आसानी से प्लांट है जो ग्रो हो जाता है। इसकी वेरिगेटेड वैरायटी भी होती है जिसमें येलो कलर और जो है ग्रीन कलर का जो है कॉम्बिनेशन होता है। तो इसको भी आप ज़रूर ग्रो कर लें, बहुत ही आसानी से ग्रो होता है। इसको आप पानी में भी बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं और मिट्टी में भी बहुत जल्दी ये रूट्स है जो डेवलप कर लेता है, बहुत जल्दी इसकी प्रोपोगेशन हो जाती है। बहुत ही अच्छा और एक लो मेंटेनेंस प्लांट है। नेक्स्ट जो प्लांट है ये है syngonium. इसे एरोहेड प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। ये भी प्लांट बहुत ही अच्छा एक एयर purifier प्लांट है। इंडोर में ये प्लांट बहुत ही अच्छे चलता है और एक परमानेंट प्लांट है। चाहे तो आप इसको डिवाइड कर करके काफ़ी सारे प्लांट बना सकते हैं। और इसमें भी money plant की तरह एरियल रूट्स होती है, तो बहुत ही आसानी से प्लांट है जो ग्रो हो जाता है, इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है। आप इसको पानी में ग्रो कर लें, मिट्टी में ग्रो कर लें, दोनों तरीकों से आप इसको ग्रो कर सकते हैं। इसकी भी काफ़ी सारी वैरायटीज़ होती है और इसकी दो सींगों वाली लीव्स होती है। इसकी अगर आप पहचान करना चाहते हैं तो इसकी दो सींगों वाली लीव्स होती है।
और काफ़ी सारी इसकी वैरायटीज़ होती है। तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर ग्रो कर लें। ये भी एक परमानेंट इंडोर प्लांट है। इसको आप इंडोर में ग्रो करेंगे तो बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। इसकी बेल वाली जो है एक वैरायटी भी होती है। ये बेल के रूप में भी जाता है, जैसे money plant जाता है। तो इस तरीके से भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। या फिर यदि आप इसको प्लांट के रूप में लगाना चाहते हैं तो प्लांट के तौर पर भी आप इसे लगा सकते हैं। ये भी बहुत ही अच्छा लो मेंटेनेंस प्लांट है और एक इंडोर प्लांट है तो बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। तो इसको भी आप ज़रूर ग्रो कर लें। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है स्नेक प्लांट सेंसेवेरिया प्लांट के नाम से भी इसे जाना जाता है। ये भी बहुत ही अच्छा नासा रिकमेंडेड प्लांट है, इसको तो आप ज़रूर ग्रो कर रहे हैं। लीफ कटिंग से आप इसको प्रोपोगेट कर सकते हैं, डिवाइड करके भी काफ़ी सारे प्लांट ये बना लेता है। अगर आप इसका एक प्लांट लगाते हैं तो इसके एक साल में काफ़ी सारे पफ्स इसके निकल कर आ जाते हैं, तो उससे आप डिवाइड करके काफ़ी सारे प्लांट बना सकते हैं। ये भी बहुत ही अच्छा लो मेंटेनेंस प्लांट है, इंडोर में बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है, नई नई पफ्स इसके निकलते रहते हैं, जिससे आप काफ़ी सारे प्लांट बना सकते हैं। ये भी बहुत ही अच्छा एक एयर purifier प्लांट है, तो इसको आप ज़रूर ग्रो करें। और इंडोर का एक परमानेंट प्लांट है तो बहुत ही आसानी से ये प्लांट ग्रो हो जाता है और काफ़ी सारे प्लांट बना लेता है, तो इसको आप ज़रूर ग्रो कर लें। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट को कौन नहीं जानता, बहुत ही अच्छे से फैलने वाला ये प्लांट है। चाहे इसको बास्केट में ग्रो कर लें, गमले में ग्रो कर लें, तो बहुत ही आसानी से फैलता है। और इसको आप रनर से ग्रो कर सकते हैं। runners में ऑलरेडी एरियल रूट्स होती हैं, तो जिससे बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। चाहे आप इसको पानी में रख दें या फिर मिट्टी में लगा दें, तो जिससे बहुत ही अच्छे से फैलता है और बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है। अगर आप इसको इस टाइम पे जून के महीने में अगर आप इसको आउटसाइड में रखते हैं तो इसकी पत्तियाँ थोड़ा जलना शुरू हो जाती है, तो इसलिए आप इसको इंडोर में ही रखें। और इंडोर में ये प्लांट बहुत ही अच्छे चलता है। आप इसको ब्राइट लाइट में रखेंगे तो ब्राइट लाइट में प्लांट बहुत ही अच्छे से चलेगा। आप इसको बास्केट में लगा सकते हैं, तो बहुत ही लो मेंटेनेंस ये भी प्लांट है, रनर से आप इसको ग्रो कर लें। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है बास्केट प्लांट। बास्केट प्लांट को भी आप बहुत ही आसानी से जो है कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, रनर से ग्रो कर सकते हैं। ये प्लांट भी काफ़ी सारे runners बनाता है और बहुत ही अच्छे से फैलने वाला ये प्लांट है। आप इसको बास्केट में ग्रो करेंगे तो पूरी बास्केट ये कवर कर लेता है अपनी लीव से। इसकी बड़ी बड़ी लीव्स होती हैं और इसके runners भी बनते रहते हैं, तो रनर से काफ़ी सारे प्लांट इसके बना सकते हैं। इसकी मैंने एक कटिंग लगाई थी, आप देख सकते हैं, और बहुत ही अच्छे से फैल चुकी है। तो बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला ये प्लांट है। इसकी आपको छोटी सी कटिंग भी कहीं से मिल जाए तो उसको भी आप एक छोटे से कप में लगा लें। ये मैंने कप में लगाया था और फिर इसको जो जब ये थोड़ा बड़ा हो गया तो मैंने इसमें लगा दिया। तो इसको फिर थोड़े बड़े पोट में आप लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छे से भी फैलने वाला प्लांट है, तो इसको भी आप ज़रूर ग्रो करें। इंडोर में भी ये प्लांट बहुत अच्छे चलता है और एक परमानेंट प्लांट है। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है फाइकस का प्लांट। बहुत ही खूबसूरत लीव्स वाला ये प्लांट होता है। इसकी वेरिगेटेड नॉन वेरिगेटेड वैरायटी होती है। इस प्लांट को भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। वैसे ही हाइट में प्लांट बहुत ही बड़ा होता है, लेकिन अगर आप इसको छोटी सी कटिंग से ग्रो करेंगे तो ये ग्रो हो जाता है। मैंने इसको रेत में ग्रो किया था तो रेत में बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला ये प्लांट है। इसको भी आप छोटी छोटी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं और किसी भी टाइम पर आप इसको ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ये इंडोर प्लांट है, इंडोर में बहुत ही अच्छे से चलता है और नई नई इसकी लीव्स आती हैं तो बहुत ही खूबसूरत लगता है ये प्लांट। डेकोरेटिव प्लांट के रूप में आप इसे ग्रो कर सकते हैं। ग्रीनरी बढ़ाने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही सुंदर प्लांट ये लगता है और एक परमानेंट प्लांट है।
वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है डेविल्स बैकबोन का प्लांट। ये भी बहुत ही खूबसूरत लीव्स वाला प्लांट होता है। इसकी वेरिगेटेड और नॉन वेरिगेटेड वैरायटी होती है तो कोई भी वैरायटी आप लगा सकते हैं। इसका प्रोपोगेशन रेट बहुत ही हाई है, बहुत जल्दी इसकी रूट्स डेवलप होती हैं। चाहे आप इसको पानी में ग्रो कर लें, मिट्टी में ग्रो कर लें तो बहुत ही आसानी से प्लांट है जो ग्रो हो जाता है। इसकी कटिंग बहुत जल्दी प्रोपोगेट हो जाती है। ये भी बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है, इंडोर में बहुत ही अच्छे चलता है। तो बहुत ही आसानी से आप इसको ग्रो कर सकते हैं और छोटी छोटी कटिंग से आप इसको ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा एक प्लांट है ये, इंडोर में बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये सॉन्ग ऑफ़ इंडिया का प्लांट, बहुत ही खूबसूरत लीव्स वाला ये प्लांट होता है, ड्रेसना रिफ्लेक्स इसे भी कहा जाता है। और इसको भी आप जो कटिंग से तैयार कर सकते हैं। अगर आप इसकी इतनी सी कटिंग भी लेंगे पत्तियों के साथ इतनी सी कटिंग, तो वो भी बहुत अच्छे से चल जाएगी। इसको भी आप जो मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से भी ग्रो होने वाला प्लांट है। और अगर आपके जो प्लांट थोड़ा बड़ा है साइज़ में और इसकी पत्तियाँ बिल्कुल झड़ रही हैं, तो आप इसकी ऊपर वाली टिप काट दें, जिससे प्लांट में जो है नई नई लीव्स आना शुरू हो जाएंगी। एक तो प्लांट बुशी बन जाएगा और आपके पास है जो नया प्लांट भी बनना शुरू हो जाएगा। तो इस प्लांट से आप दो प्लांट बना सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगता है भी प्लांट। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है शफलेरा का प्लांट। ये भी बहुत ही खूबसूरत लीव्स वाला प्लांट होता है। इसकी भी कटिंग को आप बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी जो अगर पत्ती आप देखेंगे तो बिल्कुल गोल सी इसकी लीव्स होती हैं और बहुत ही सुंदर लगती है। इसकी आप वेरिगेशन वैरायटी भी आप देख सकते हैं। वेरिगेशन में इसके थोड़ा वाइट और येलो कलर होता है और थोड़ा ग्रीन कलर होता है। ये भी बहुत ही खूबसूरत लगता है प्लांट। इसको भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा एक इंडोर और एक परमानेंट प्लांट है, तो इसको भी आप ज़रूर ग्रो कर ले। कटिंग से आप इसको ग्रो कर सकते हैं। ये भी एक परमानेंट प्लांट है। नेक्स्ट जो प्लांट है, ये है मॉन्स्टेरा का प्लांट। ये भी एक बेल वाला प्लांट होता है, बिल्कुल money plant की तरह का, लेकिन इसकी जो है पत्तियों में थोड़ा डिज़ाइन होता है इसकी पत्तियों में। तो इसको भी आप है जो कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसमें भी ऑलरेडी एरियल रूट्स होती हैं। पहले इसको आप पानी में ग्रो करके फिर मिट्टी में आप इसको ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि पानी में इसकी बहुत जल्दी रूट्स आ जाती हैं। फिर आप इसको चाहे गमले में, किसी गमले में लगा दें, मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं इसको। ये भी बहुत ही अच्छा लो मेंटेनेंस प्लांट है और इंडोर में बहुत ही अच्छे चलता है और एक परमानेंट प्लांट है। ये भी प्लांट है जो बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। बिगनर्स के लिए भी बेस्ट प्लांट है। आप इसकी छोटी सी कटिंग ले आए, पानी में रख दें और फिर जब इसकी रूट्स आ जाएँ फिर आप इसको जो है गमले में लगा दें, मिट्टी में लगा दें। वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है एग्लोनिमा का प्लांट। एग्लोनिमा प्लांट को भी आप बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। आप इसको चाहे कटिंग से ग्रो कर लें या फिर आप इसको डिवाइड करके भी ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत लगता है प्लांट और इंडोर में बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला ये प्लांट है। तो इसको भी आप चाहे डिवाइड करके ग्रो कर लें या फिर कटिंग से ग्रो कर लें, बहुत ही खूबसूरत लगता है। इसकी बहुत ही खूबसूरत लीव्स होती हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है, ये है जेड प्लांट। जेड प्लांट भी बहुत ही अच्छा एक वास्तु प्लांट होता है, शुभ पौधा इसे माना जाता है। इसकी छोटी छोटी गोल गोल सी लीव्स होती हैं, बिल्कुल कॉइन की तरह। इसको भी आप है जो छोटी छोटी कटिंग से प्रोपोगेट कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से रेत में ग्रो हो जाता है प्लांट। रेत में मैंने ग्रो किया हुआ था।
तो रेत में बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला ये प्लांट है और इसको भी पानी आप कम दें क्योंकि एक सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है। ओवर वाटरिंग से इसकी पत्तियाँ थोड़ी सूखना शुरू हो जाती है तो इसलिए इसे आप पानी कम दें। और ये प्लांट भी बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है, आप इसको इंडोर में रखेंगे तो बहुत ही आसानी से ग्रो करेगा। बस इसको आप पानी कम दें, अगर आप इसको इंडोर में रख रहे हैं, जब इसकी मिट्टी सूख जाए तभी आप इसे पानी दें। तो ये भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और एक लो मेंटेनेंस प्लांट है।
वीडियो का जो नेक्स्ट प्लांट है, ये है पोट लिली या फिर इसे रियो प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। ये भी बहुत ही खूबसूरत लीव्स वाला प्लांट होता है, इसको भी आप ज़रूर ग्रो कर लें। ये प्लांट भी जो है जून में, जुलाई के महीने में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। आप इसकी कटिंग ले लें। ये आप देख सकते हैं मैंने इससे ही इसकी कटिंग ली थी और बहुत ही आसानी से जो है ये कटिंग चल चुकी है, इसमें रूट्स भी आ चुकी हैं। ये आप देख सकते हैं ब्लैक इसमें जो रूट्स आना शुरू हो चुकी है। तो बहुत ही खूबसूरत और लो मेंटेनेंस प्लांट है। ये प्लांट जो है आप आउटडोर में, इंडोर में दोनों तरीकों से चला सकते हैं। ये एक और कटिंग मैं आपको दिखा देती हूँ, कुछ दिनों पहले मैंने लगाई थी और ये भी बहुत ही अच्छे से चल चुकी है। बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला प्लांट है, तो इसको भी आप ज़रूर ग्रो करें।
नेक्स्ट जो प्लांट है ये है अजवाइन का प्लांट। अजवाइन के प्लांट को कौन नहीं जानता, बहुत ही अच्छा औषधीय गुणों वाला ये प्लांट होता है, काफ़ी सारे इसके यूजेस होते हैं। इस प्लांट को भी मैंने जो है कटिंग से ही तैयार किया हुआ है। इस प्लांट की जो है मैंने कटिंग पानी में रखी थी, लेकिन अब की बार मैंने इसकी कटिंग है जो मिट्टी में लगाई है। इसकी कटिंग को आप हार्डवुड कटिंग को पानी में भी लगा सकते हैं, मिट्टी में भी लगा सकते हैं। मैं इसकी कटिंग आपको दिखा देती हूँ। ये आप देख सकते हैं, अभी कुछ ही दिनों पहले मैंने इसकी कटिंग लगाई थी। इसकी नई नई लीव्स आप देख सकते हैं और इसकी रूट्स भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इसकी जो रूट्स बिल्कुल डेवलप हो चुकी हैं, बहुत ही आसानी से इसकी रूट्स बन जाती है। तो इसकी आप थोड़ी हार्डवुड कटिंग ले लें इस तरीके से, ज़्यादा सॉफ्ट कटिंग आपको नहीं लेनी है, बिल्कुल जो मोटी सी स्टेम होती है तो उस तरीके की आपको स्टेम लेनी है और इसको जो रेत में लगा देना तो बहुत अच्छे से प्लांट ग्रो करेगा। अभी कुछ ही दिन पहले मैंने इसकी कटिंग ग्रो की थी, कम से कम अभी सात आठ दिन ही हुए हैं, तो बहुत अच्छे से इसकी जो रूट्स बन चुकी है। तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर ग्रो कर लें। ओके गाइस, तो ये थी कुछ ऐसे 15 प्लस इंडोर प्लांट्स जिनको आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे परमानेंट प्लांट है, सालों तक ये आपकी गार्डन में बने रहेंगे। तो इनको आप इंडोर में ग्रो कर सकते हैं, कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, कुछ प्लांट्स को डिवाइड करके ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत लगते हैं प्लांट। इनकी अगर आपको छोटी सी कटिंग भी मिल जाती है तो उससे भी आप इसको प्रोपोगेट कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाले प्लांट है, सभी को मैंने कटिंग से ही ग्रो किया हुआ है, तो आप भी ग्रो कर सकते हैं। होप सो गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Okay guys, bye bye, take.